Hello everyone, welcome to my channel spicy aroma. और यहाँ पर है आज healthy and nutritious dish जो है protein salad. आप सभी को पता होगा कि protein हमारी बॉडी के लिए कितना इम्पोर्टेंट है। ये हमारी bones, muscles को बिल्ड करता है। इनफैक्ट हमारे हेयर और nails को भी मोस्टली protein से ही नरिशमेंट मिलती है। तो आज की जो protein salad है वो पूरी तरह से वेजिटेरियन है और पूरी तरह से फाइबर रिच है। तो बिना देरी किए इस protein healthy vegetarian salad recipe को बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर चार चीज़ें ली हैं जो protein रिच हैं, protein से भरपूर हैं। तो सबसे पहले है यहाँ पर अंकुरित मूंग, sprouted moong. तो चना और मूंग को मैंने यहाँ पे स्प्राउट कर लिया है। स्प्राउट करना बहुत इजी है और स्प्राउट करने से इस ग्रेन में जो protein की क्वांटिटी है वो और भी ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाती है। तो स्प्राउटेड ग्रेन्स की जो Salad बनेगा वो बहुत ही protein से भरपूर रहेगा। तो इसे स्प्राउट करना बहुत इजी है। स्प्राउट करने के लिए यहाँ पे चना और मूंग दिखा रही हूँ। तो चना और मूंग को पूरी रात भीगने के लिए या चार से पाँच घंटे के लिए भीगने के लिए रख दें। जब ये अच्छे से फूल जाए तो इसका पानी निकाल कर एयर टाइट कंटेनर में पूरी रात के लिए फ्रिज में छोड़ दें। तो गर्मी के मौसम में तो पूरी रात एक रात में ही अंकुरित हो जाते हैं, नहीं तो ठंडी के मौसम में एक दिन और एक रात छोड़ दे तो ये अच्छे से अंकुरित हो जाते हैं। नहीं तो कॉटन के कपड़े में बांध करके भी आप कॉटन कपड़ा मॉइस्ट रखें, उससे भी अंकुरित हो जाते हैं। और ये है tofu. Tofu यहाँ पर मैंने पूरा 200 ग्राम लिया है और tofu भी पूरी तरह से protein रिच प्रोडक्ट है। और यहाँ पे कटी हुई हरी मिर्च ली है, कुछ कटे हुए प्याज ले लिए हैं बारीक, टमाटर लाल ले लिए हैं बिल्कुल बारीक कटे हुए। और यहाँ पे मैंने थोड़ा सा Salad में यूज़ करने के लिए ब्रोकली का यूज़ किया है, जो भी बिल्कुल protein रिच होता है और हेल्थ के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होता है। तो यहाँ पे सारी चीज़ें इस तरह से ऐड कर ली है। नींबू का रस यूज़ करेंगे, कुछ बेसिक मसाले जाएंगे जो इसके टेस्ट को बहुत अच्छा टेस्ट को इन्हेंस करेंगे। ब्रोकली को थोड़ा सा यहाँ पे ब्लांच कर रही हूँ, पानी को बॉयल कर लें और उबलते पानी में डेढ़ से दो मिनट के लिए इसे उबलते पानी में इस तरह से छोड़ दें। बस डेढ़ से दो मिनट के बाद वापस इसे हम छन्नी से निकाल के आइस वाले पानी में डाल देंगे ताकि इसकी कुकिंग भी स्टॉप हो जाए। और इस तरह से जल्दी से आप गर्म पानी से ठंडे पानी में डालेंगे तो इसका जो ग्रीन कलर है वो भी मेंटेन रहेगा। तो ये प्रोसेस कर लें ब्रोकली के साथ। बस इसमें मुश्किल से तीस सेकंड के लिए छोड़ें और उसे इस तरह से स्ट्रेन कर लें पानी को और ब्रोकली इस तरह से अलग कर लें। अब यहाँ पे एक बड़ा मिक्सिंग बाउल लेंगे जिसमें सारी चीज़ों को हम कंबाइन करेंगे, असेंबल करेंगे। तो यहाँ पे सारी चीज़ें आप, मैंने यहाँ पे हाफ हाफ कप लिया है स्प्राउटेड चना, sprouted moong, ये चार से पाँच लोगों के लिए इस तरह का Salad एनफ रहेगा। चार से पाँच लोगों के लिए इतना क्वांटिटी ठीक रहेगी। और यहाँ पे 200 ग्राम मैंने बिल्कुल बारीक काट लिए हैं। tofu tofu की जगह paneer भी ले सकते हैं और tofu भी आजकल इजीली मिल जाता है। और यहाँ पे बारीक कटे हुए एक medium साइज़ का प्याज मैंने इसमें ऐड कर दिया है। टमाटर ऐड कर देंगे। यहाँ पे ब्रोकली ऐड कर दिया है। हरी मिर्च ऐड कर देंगे। यहाँ पर कुछ बेसिक मसाले डालेंगे। तो यहाँ पे धनिया पत्ता काट के डाल दिया है और थोड़ा सा यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर है वन फोर्थ टी स्पून। यहाँ पे चाट मसाला पाउडर है वन टीस्पून। काली मिर्च पाउडर है हाफ़ टी स्पून। नमक डालेंगे वन टीस्पून, या नमक आप जितना टेस्ट पसंद करते हैं उस हिसाब से डालें। और एक बड़ा चम्मच नींबू का रस डाल देंगे। तो बस सारी चीज़ें इसमें मिला दी गई हैं। आप अगर चाहें तो इसमें कुछ अनार के दाने भी डाल सकते हैं, जिससे वो कलरफुल भी लगेंगे और टेस्टी भी लगेंगे। तो इस तरह से बड़े बर्तन में टॉस कर लें और सारी चीज़ों को एक साथ अच्छे से मिक्स कर लें। तो यहाँ पे हमारा Salad तैयार है। तो healthy super delicious protein salad chaat बिल्कुल रेडी है। आप सर्व करें लंच में, डिनर में। और मैं सुधा आपके लिए और भी ढेर सारी रेसिपीज़ के साथ हाजिर होती हूँ अगले किसी रेसिपीज़ के साथ। टिल then खाइए, बनाइए और खिलाइए। Bye bye.